नमस्कार दोस्तों, मैं इस राजपूत कंप्यूटर स्टडी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आप, मैं उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। तो दोस्तों इसके पहले वाला वीडियो मैंने जो अपलोड किया था ये उसका सेकंड पार्ट है। दोस्तों मैंने उस वाले वीडियो में जैव प्रक्रम यानी कक्षा 10 के जैव प्रक्रम लेसन के का जो है आधा हिस्सा पढ़ा दिया था, बाकी जो आधा हिस्सा बचा हुआ था मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। तो दोस्तों चलिए जहाँ से बाकी रह गया था मैं स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों हाँ, एक बात याद रखिए कि यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जो है मैं वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास इसका नोटिफिकेशन पहुंचता जाए, जिससे कि आप हमारे द्वारा बनाए गए वीडियो को देख पाएँ। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक भी करें और पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक ज़रूर करें। कृपया अपना वोट ज़रूर दें। ओके दोस्तों, तो बिना टाइम गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज आपके सामने एक चित्र खुला हुआ है, तो हम स्टार्ट करते हैं क्योंकि मुझे यहीं से पढ़ाना है। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें यहाँ पर आपके सामने एक चित्र दिखाई दे रहा है। दोस्तों यह चित्र है मानव शरीर में रुधिर परिसंचरण दर्शाने के लिए, मतलब जो मनुष्य का शरीर होता है उसमें रुधिर परिसंचरण यानी परिवहन या चलना, तो उसको दर्शाया गया है कि खून कैसे पूरे शरीर में भ्रमण करता है या चलता है। तो दोस्तों हमको अभी ऐसा लग रहा होगा कि जैसे आपने देखा होगा इस चित्र को तो बड़ा खिचड़ी टाइप का लग रहा होगा, बहुत टफ लग रहा होगा, होगा, लेकिन हम आपको इजी भाषा में समझा देंगे अभी। तो दोस्तों इसमें आपको एरो के माध्यम से दिखाया गया है, तो आप परेशान नहीं हो, हम बिल्कुल आसान भाषा में आपको समझाते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आप पहले इस पूरे चित्र को एक बार देख लीजिएगा ध्यानपूर्वक, जितना मैंने रेड किया हुआ है इस चित्र को थोड़ा सा ध्यान से देखिए। आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं, मैं आपको बिल्कुल विद्युत तरीके से समझाता हूँ। तो मैं स्टार्टिंग तो वैसे यहाँ से एक नंबर पड़ा हुआ है, लेकिन मैं आपको यहाँ से स्टार्ट करवाता हूँ। दोस्तों जैसा कि यहाँ से अगर हम स्टार्ट करेंगे या फिर यहाँ से स्टार्ट कर लीजिएगा, तो क्या है, पहले इसको हम थोड़ा सा अलग समझा देते हैं। इधर समझिए पहले, देखो होता जो हृदय होता है मनुष्य का, उस मनुष्य के हृदय में चार चैम्बर होते हैं, चार। आपको समझाने का प्रयास करते हैं थोड़ा सा।
जो मनुष्य का हृदय होता है उसमें चार कोष्ठ होते हैं, एक, दो, तीन और चार। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर भी एक, दो, तीन और चार। लेकिन ये चार आपको शायद ऐसे समझ में नहीं आ रहे होंगे, तो आप बिल्कुल अभी आपको बिल्कुल एक अच्छे ढंग से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा ये पहला जो, ये जो है हमारा पहला चैम्बर है, जिसका नाम है, आप देख रहे हैं दायां अलिंद। इसका क्या नाम है दोस्तों? दायां अलिंद नाम है। तो इसका बायां अलिंद और ये दायां निलय और ये बायां निलय, ये चार चैम्बर हैं दोस्तों। ये आपके चार कोष्ठक हैं, मनुष्य के हृदय में चार कोष्ठक होते हैं, वही यहाँ पर दिखाए गए। तो इसी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा अभी। तो दोस्तों हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। देखो ये वाला जो एरो है ये यहाँ से आया है, तो यहाँ स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ से बताइए, फिलहाल यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। वैसे हम बात करते हैं, यहाँ से कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये एरो जो, जो है आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ से इस तरीके से एरो इस तरीके की अंदर की ओर है, यानी कि यहाँ पर अंदर आ रहा है। क्या आ रहा है देखो, कुछ यहाँ पर एक जो ये आपका चैम्बर है, ये दायां अलिंद है, इस चैम्बर का नाम है दायां अलिंद। तो दोस्तों क्या है, ये ब्लड सर्कुलेशन बताया गया है, यानी कि पूरे शरीर में खून कैसे कैसे चलता है, फिर कहाँ जाता है, फिर कहाँ जाता है, फिर कैसे आता है, यही सबको समझाया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आ, हमको बताएंगे कि यहाँ पर जो एरो ये दिखाई दे रहा है, ये वाला, ये दायां अलिंद, यानी कि एरो दायां अलिंद में आ रहा है। तो कहने का मतलब ये है, हम यहीं से स्टार्ट करते हैं। तो ये जो दायां अलिंद आपका है, मान लेते हैं इसमें ब्लड भर गया, इसमें ब्लड भर गया। इसके बाद में होता यह है कि जब यह चैम्बर फुल हो जाता है तो यहाँ पर वाल्व लगे होते हैं, वाल्व। इसको अभी हृदय के चित्र में यहाँ पर आपको नीचे विधिवत तरीके से समझाया जाएगा। फिलहाल थोड़ी देर के लिए यहाँ पर समझ लीजिएगा ग्राफ के द्वारा। तो ये एरो दिखाई दे रहा है आपको, नीचे की ओर एरो दिखाई दे रहा है। ये एरो यानी कि ये वाल्व खुल जाते हैं और यहाँ पर ये जो ब्लड होता है वो इस वाले चैम्बर में आ जाता है, यानी कि दायां निलय में आ जाता है। दोस्तों यहाँ से फिर आपको एरो दिखाई दे रहा होगा, यहाँ से एरो इस साइड की ओर जा रहा है, इस साइड की ओर, और ये फिर इस ऐसे जा रहा है, ऐसे, और फिर ये ऐसे जा रहा है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये आया कहाँ पर है, यहाँ पर और यहाँ पर हृदय के दोनों साइड में आपके फेफड़े होते हैं, फेफड़े।
तो दोस्तों क्या होता है कि ब्लड यहाँ से निकल करके जो अभी ये जो ब्लड है वो वास्तव में अशुद्ध ब्लड है, अशुद्ध। तो यहाँ से, यहाँ से निकल करके ब्लड ऐसे करके ये देखो आपको साफ साफ नजर आ रहा है फुफ्फुस और फेफड़े भी लिखा है, फुफ्फुस और फेफड़े। तो दोस्तों ब्लड जो आपका अशुद्ध ब्लड था सबसे पहले यहाँ पर एकत्रित हुआ था दायां अलिंद में, वहाँ से एकत्रित होने के बाद में दायां निलय में आया है और दायां निलय से हो करके फुफ्फुस या फेफड़े में पहुँच चुका है। अब दोस्तों फेफड़े में पहुँच चुका है, फेफड़े में इसके साथ में क्या होता है, इसके साथ में होता ये है कि यहाँ पर जो अशुद्ध रक्त होता है उसमें सी ओ टू उसमें से निकाल ली जाती है और ओ टू उसमें मिला दी जाती है और रुधिर जो होता है वो शुद्ध हो जाता है। इसके बाद में वह रुधिर यहाँ से एरो उसके माध्यम से आप बढ़ते आइएगा और वहाँ से होते होते इस तरीके से ये एरो कहाँ जाता है, बायां अलिंद में। दोस्तों आया होगा समझ में आपको, वह एरो जाता है बायां अलिंद में। <clears throat> बायां अलिंद में पहुंचने के बाद में फिर वैसे ही सेम कंडीशन जैसे कि दायां अलिंद था ऐसे ही बायां अलिंद से ब्लड नीचे की ओर प्रेशर के साथ में जाता है और पहुंच जाता है बायां निलय में। कहाँ पहुंच जाता है दोस्तों, बायां निलय में पहुंच जाता है। बस बायां निलय में पहुंचने के बाद में दोस्तों यहाँ से ब्लड निकलता है और आप एरो के माध्यम से आप देख सकते हैं ये आता है शरीर, यानी शरीर के अंग। दोस्तों शरीर के अंग आपको चित्र में और बेहतर तरीके से बताऊंगा, यहाँ पर थोड़ा सा समझने के लिए ग्राफ के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास किया हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर शरीर के अंग और शरीर के अंग के बाद में दोस्तों फिर वही प्रक्रम वहीं पर पहुंच जाता है ब्लड दायां अलिंद में। दोस्तों ये प्रक्रम बराबर चला ही करता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको यह पूरा प्रोसेस समझ में आया होगा कि कहाँ से कैसे क्या कहाँ कैसे क्या गया। और बाकी रही बात ये जो आपको महाशिरा दिख रहा है, महाधमनी दिख रहा है, इसमें इसमें थोड़ा सा अभी यहाँ पर समझो ना, नहीं तो आपकी थोड़ी सी कन्फ्यूजन भी हो सकती है। आप नीचे चलिए, मैं आपको वहाँ पर समझाऊंगा, आपको बिल्कुल विधिवत तरीके से समझ में आएगा। यदि आपको समझ में नहीं आता तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर मैं आप, आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp नंबर दे दूंगा, आप WhatsApp नंबर पर आ सकते हैं, या मैं आपको WhatsApp नंबर, नंबर के माध्यम से आपको बता दूंगा। दोस्तों इसके बाद में आपको यहाँ पर दो पॉइंट्स दिए गए हैं। लिखा है पहला पॉइंट में, मानव हृदय एक पंप की तरह होता है जो शरीर सॉरी जो सारे शरीर में रुधिर का परिसंचरण करता है। पंप की तरह होता है जो सारे शरीर में रुधिर का परिसंचरण करता है। परिसंचरण का मतलब होता है चलना, सर्कुलेशन। तो पूरे शरीर में भ्रमण करता है और हृदय होता है जिसके माध्यम से जो पंप करता है ब्लड को। अगला पॉइंट है, अलिंद की अपेक्षा निलय की पेशी भित्ति मोटी होती है क्योंकि निलय को पूरे शरीर में अधिक रक्तचाप से रुधिर भेजना होता है। कहने का मतलब ये है कि जो अलिंद अलिंद होता है अलिंद की अपेक्षा में निलय की पेशीय भित्ति, या कह लीजिए पाइप, या कह लीजिए नस अपनी भाषा में, जो भित्ति होती है, जो पाइप होती है, वो उसकी जो भित्ति होती है वो मोटी होती है, इसलिए क्योंकि उसमें जो ब्लड होता है वो अधिक दबाव के साथ में बहता है, इसलिए ताकि वो फटने ना पाए और पूरे शरीर में आसानी से ब्लड को भेजा जा सके। दोस्तों अब हम पहुंच चुके हैं, एक चित्र आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये जो चित्र है दोस्तों, ये आपका मानव हृदय की अनुप्रस्थ काट का है। दोस्तों समझने का थोड़ा सा प्रयास करते हैं इसमें हम। उम्मीद करते हैं कि आपको ऊपर वाला डायग्राम समझ में आया होगा, और नहीं आया है तो ये वाला समझ में ज़रूर आएगा। और कोशिश करना कि यदि आपको समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बे बेहिचक के पूछ सकते हैं, आपको निश्चित रूप से बताया जाएगा और हम भी कोशिश करेंगे कि आपको बेहतर तरीके से समझ में आए। तो दोस्तों थोड़ा सा ध्यान दें इस पर। यहाँ पर जो ये चित्र दिखाया गया है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि ठीक उसी प्रकार से है, जैसे कि वहाँ पर अभी आपने देखा था चैम्बर की जो हम बात कर रहे थे, सेम कंडीशन यहाँ पर भी लागू होती है। तो अब हम पहले चैम्बर दिखाने का काम करते हैं। जैसे कि वहाँ पर दायां अलिंद देख रहे थे, तो ये जो ये जहाँ यहाँ पर जो दायां अलिंद आप देख रहे हैं, आपको मैं फिर से दिखाने का प्रयास करता हूँ। देखो यहाँ पर ये एक ये हो गया दायां अलिंद, और ये दायां अलिंद यहाँ से ये ये हो गया दायां अलिंद, और दूसरा आपका दूसरा चैम्बर ये हो गया, और आपका तीसरा चैम्बर ये हो गया, और चौथा चैम्बर, जैसे कि मैंने चार चैम्बर वहाँ पर बताए थे, ठीक उसी प्रकार चार कोष्ठक यहाँ पर भी हैं, या चार बॉक्स कह लीजिए यहाँ पर भी हैं, जिनके नाम आपको मैंने बता ही दिए हैं। ये दायां अलिंद है, ये बायां अलिंद है, और ये दायां निलय है, और ये बायां निलय है। दोस्तों क्या होता है कि आपको मैंने उस वाले चित्र में बताया है, फिर से एक बार बता देता हूँ कि जो पूरे शरीर का अशुद्ध रक्त होता है जिसमें सी ओ टू मिला होता है, वो सारा खून आपके बाएं अलिंद में एकत्रित होता है, सॉरी दायां अलिंद में एकत्रित होता है। वो सारा ब्लड आपका आकर के दाएं अलिंद में एकत्रित होता है। इसके बाद में क्या होता है, जब यह चैम्बर फुल हो जाता है तो यह ब्लड दाएं अलिंद से, यह ब्लड दाएं अलिंद से कहाँ जाता है दोस्तों?
जाता है दाएं निलय में। कहाँ जाता है दोस्तों? दाएं निलय में। दोस्तों जब दायां निलय फुल हो जाता है या भर जाता है तो यहाँ पर एक प्रेशर लगता है, जिसके माध्यम से उसको बताना चाहूँगा दोस्तों आपको। फिर यहाँ से आपको एक पाइप टाइप से दिख रहा होगा, यहाँ से ये देखो एरो दिख रहा है थोड़ा सा, और यहाँ पर वाल्व लगे हुए होते हैं या कपाट कह लीजिए, कपाट लगे होते हैं। इस कपाट के माध्यम से जो है फिर इसके बाद में यहाँ से ब्लड यहाँ से होता हुआ ऐसे ऐसे होते हुए ये और इधर से दोनों फेफड़ों में पहुंच जाता है। फेफड़ों में शुद्ध होने के पश्चात, ब्लड शुद्ध होने के पश्चात वापस फिर से आप देख रहे होंगे फुफ्फुस सिराएं हैं। इन फुफ्फुस सिराओं के माध्यम से, इन फुफ्फुस सिराओं के माध्यम से आ जाता है। कहाँ आ जाता है आपको हम बताना चाहूँगा ये, और ये है क्या? ये है बायां अलिंद। ये क्या है? बायां अलिंद। तो जो शुद्ध हो करके फेफड़ों से रक्त आता है वो कहाँ एकत्रित होता है? बाएं अलिंद में एकत्रित होता है। दोस्तों जिस तरीके से अशुद्ध रक्त दाएं अलिंद में एकत्रित होता था, ठीक उसी प्रकार से शुद्ध हुआ रक्त बाएं अलिंद में एकत्रित होता है। इसके बाद में बाएं अलिंद में जो एकत्रित ब्लड था, जो शुद्ध था, यहाँ पर जब ये फुल हो जाता है बायां अलिंद, तो फिर क्या होता है कि यहाँ से जो ब्लड होता है वो नीचे की ओर प्रेशर के साथ में आ जाता है और पहुँचता कहाँ पर है वो बताना चाहूँगा। वो पहुँचता है बायां निलय में। वो कहाँ पहुँचता है? बायां निलय में। और बाएं निलय से होने के पश्चात यहाँ से होकर के सीधा वो निकल जाता है शरीर के विभिन्न अंगों में, शरीर के विभिन्न अंगों में, और फिर शरीर के विभिन्न अंगों से दाएं अलिंद में आता है। दोस्तों यही प्रोसेस, यही प्रक्रम बराबर चला करता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि यह डायग्राम या चित्र आपको समझ में आया होगा। दोस्तों नहीं समझ में आया है तो वीडियो को आप दोबारा पॉज करके देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, या दोबारा फिर से देख सकते हैं आप वीडियो को समझने के लिए दोस्तों। और फिर भी यदि समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि आपको कहाँ पर क्या दिक्कत है, तुरंत बताऊंगा, या फिर WhatsApp नंबर आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ WhatsApp नंबर पर भी आप पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, क्योंकि अगर ज़्यादा डिटेल में बताएंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है हृदय में उपस्थित वाल्व रुधिर प्रवाह को उल्टी दिशा में रोकना सुनिश्चित कर सुनिश्चित करते हैं।
लसिका की परिभाषा दी गई है। तो दोस्तों इसको रोक करके लसिका की परिभाषा जरूर लिख लीजिएगा। लसिका एक तरल ऊतक है जो रुधिर प्लाज्मा की तरह ही है, लेकिन इसमें अल्प मात्रा में प्रोटीन होते हैं। लसिका वहन में सहायता करता है, यानी कि जो वहन होता है या चलना होता है या सर्कुलेशन होता है उसमें मदद करता है। इसके बाद में अब आता है मनुष्य में जो परिवहन था वो तो समाप्त होता है यहीं से। अब पादपों में परिवहन होता है दोस्तों, पादपों में परिवहन होता है, जैसे कि मैंने पिछले वाले वीडियो में मैंने बताया था कि जाइलम का नाम मैंने लिया था, फ्लोएम का तो नहीं लिया था, क्योंकि परिवहन की जब बात आई थी, जब बात यह आई थी कि जल जो है पौधों के विभिन्न भागों तक कैसे पहुंचता है, तो मैंने बताया था कि ऊतक होता है। दोस्तों ये वही ऊतक है आपके सामने इस समय है वो ऊतक जिसका नाम है जाइलम, जिसका नाम है जाइलम। दोस्तों ये वही ऊतक है। तो यहाँ पर पादपों में परिवहन, अब अब बात आती है पौधों में परिवहन की, तो यहाँ पर जाइलम और फ्लोएम दो ऊतक हैं। दोस्तों जाइलम और फ्लोएम आपको मैं बता देता हूँ, जाइलम और फ्लोएम दो ऊतक हैं। जाइलम का कार्य होता है कि पौधे के विभिन्न भागों तक जल का पहुँचाना, पौधे के विभिन्न भागों तक किसका, जल, जल का पहुंचाना। और दोस्तों जो आपका ये है फ्लोएम, जाइलम को याद रखना, जाइलम जो होता है वो जल को विभिन्न पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है। और आपका जो फ्लोएम है, फ्लोएम यानी कि ये कह लीजिए खाना को पहुंचाता है, पूरे पौधे पर ट्रांसफर करता है, ये परिवहन का काम करते हैं खाना। ठीक है दोस्तों, तो हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों यहाँ पर आ, आपको दिखाई दे रहा होगा, आ, थोड़ा सा दिक्कत है, आपको शायद ना दिखाई दे रहा हो, ऊपर की लाइन जो है मिस्टेक हो गई है थोड़ा, चलो उसको हम प्रयास करते हैं। दोस्तों यहाँ पर जाइलम की परिभाषा दी गई है, पादप तंत्र का एक अवयव है। जाइलम क्या है? पादप तंत्र का एक अवयव है जो मृदा से प्राप्त जल और खनिज लवणों का वहन करता है, जबकि फ्लोएम पत्तियों द्वारा प्रकाश संश्लेषित उत्पादों को पौधे के अन्य भागों तक वहन करता है। दोस्तों ये दोनों जो होते हैं जाइलम और फ्लोएम, ये इनका काम ही होता है कि पौधे के एक भाग से दूसरे भाग तक, यानी कि पौधे के विभिन्न भागों तक वहन करते हैं किसका, भोजन और जल का। ठीक है दोस्तों, जड़ व मृदा के मध्य आयन सांद्रण में अंतर के चलते जल मृदा से जड़ों में प्रवेश कर जाता है तथा इसी के साथ एक जल स्तंभ निर्माण हो जाता है जो कि जल को लगातार ऊपर की ओर धकेलता है।
यही दाब जल को ऊंचे वृक्ष के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है। यही जल पादप के वायवीय भागों द्वारा वाष्प के रूप में वातावरण में विलीन हो जाता है। यह प्रक्रम वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। यह प्रक्रम वाष्प, जैसे कि दोस्तों वाष्पोत्सर्जन की परिभाषा मैंने आपको इसके पहले यानी कि पहले वाले वीडियो में मैंने बताया था, इसी लेसन में, बट पहले वाले वीडियो में मैंने आपको वाष्पोत्सर्जन की परिभाषा पहले ही बताई थी। दोस्तों फिर से एक बार यहाँ पर वाष्पोत्सर्जन की परिभाषा मिल गई है, तो एक बार फिर से देख लेते हैं और गौर करते हैं। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है, यही जल पादप के वायवीय भागों द्वारा वाष्प रूप में वातावरण में विलीन हो जाता है। यह प्रक्रम वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। जैसे कि मैंने अपने मुंह से परिभाषा जो बताई थी वो ये थी कि पौधों के वायवीय भागों से जल का बाहर निकलना वाष्प के रूप में वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर भी यही परिभाषा दी गई है। चलो छोड़ो, चलते हैं दोस्तों। आप इसको पॉज करके वीडियो को लिख सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और मैंने पहले ही बताया था कि आप अपनी रफ कॉपी को लेकर के बैठें और या उस पर लिखते ज़रूर चलें, क्योंकि दोस्तों ये मैंने जो बहुत सारी मेहनत की है तब इसको जो है डिज़ाइन कर किया हुआ है। तो आप भी कोशिश करें कि इसको फ्री में ना जाने दें, कोशिश करें जहाँ तक हो सके इसको अच्छे तरीके से पढ़ें। दोस्तों आगे बढ़ते हैं। जल के अवशोषण, जल के अवशोषण एवं जड़ से पत्तियों तक जल विलय खनिज लवणों के ऊपरिमुखी गति में सहायक, पौधों में ताप नियमन में भी सहायक। दोस्तों ये जो आ, आ, क्या कहते हैं जाइलम और फ्लोएम हैं, ये जो प्रक्रियाएं होती हैं ये एक दो यानी कि पौधों में ताप नियमन मतलब पौधों को अधिक गर्मी और अधिक ठंडी से में, में भी ये सहायता करते हैं, ये चीज़ बताई जा रही है। इसके बाद में भोजन तथा दूसरे पदार्थों का स्थानांतरण, भोजन तथा दूसरे पदार्थों का स्थानांतरण पौधों में। दोस्तों प्रकाश संश्लेषण के विलेय उत्पादों का वहन स्थानांतरण कहलाता है, जो कि फ्लोएम ऊतक द्वारा होता है, जैसे कि मैंने आपने आपको पहले ही बताया था। सीधी सी बात समझो, ये ये लिख तो लेना ही है आपको, लेकिन मेरी बात को समझना है। देखो पूरे पौधे के किसी भी भाग में यदि जल का वहन होता है या जल पहुंचता है तो वो जाइलम के माध्यम से। यदि पूरे पौधे में कहीं भी भोजन पहुंचता है या भोजन का वहन होता है तो वो फ्लोएम के माध्यम से, यानी जाइलम और फ्लोएम दो ऊतक होते हैं, दोनों के ही माध्यम से वहन होता है। ठीक है दोस्तों, और आप इसको लिख सकते हैं अपने कॉपी में। इसके बाद में मानव में उत्सर्जन, अब उत्सर्जन क्या होता है, उत्सर्जन के बारे में थोड़ी सी मैंने पहले चर्चा की थी, लेकिन यहाँ पर मानव में उत्सर्जन की बात आती है तो किसी भी चीज़ का कहीं से भी निकलना, उत्सर्जन, बस यही उत्सर्जन है। तो अब देखते हैं इसमें अब क्या निकलना। आ, मैंने आपको बताया था अपशिष्ट पदार्थ। अब अपशिष्ट पदार्थ क्या होते हैं, देखो आपके शरीर में बहुत सारे पदार्थ होते हैं। आप भोजन को खाते हैं, लेकिन भोजन पचाने के बाद में उसमें से क्या होता है, गुदा द्वारा क्या होता है, मल को निकाल दिया जाता है, तो वो अपशिष्ट पदार्थ होता है। या फिर आप पानी पीते हैं और पसीना बाहर निकलता है। तो दोस्तों ये सारे चीज़ें जो हैं ये अपशिष्ट पदार्थ होते हैं। तो दोस्तों वह, अब देखो परिभाषा मैं आपको बताता हूँ, वह प्रक्रम, वह जैव प्रक्रम जिसमें जीवों में उपापचयी क्रियाओं में जनित हानिकारक नाइट्रोजन युक्त पदार्थों का निष्कासन होता है, उत्सर्जन कहलाता है। अब नाइट्रोजन युक्त पदार्थों कह लो या फिर हमारा कहने का मतलब ये है कि वो बेकार के पदार्थ जो आपके शरीर में अब किसी काम के नहीं रह गए हैं और उनको बाहर निकाला जाएगा, बस यही उत्सर्जन कहलाता है। एक कोशिकीय जीव इन अपशिष्ट पदार्थों को शरीर की सतह से जल में विसरित कर देते हैं और ये एक कोशिकी की बात हो रही है, जबकि मनुष्य एक कोशिकी ना होकर के बहुकोशिकीय होता है। एक कोशिकी जैसे अमीबा होता है। तो ये एक कोशिकीय जीवों की बात हो रही थी, ना कि बहुकोशिकीय। ओके दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में हेडिंग जो आपको दिखाई दे रही है वो है मानव उत्सर्जन तंत्र में उपस्थित अंग निम्न प्रकार के हैं। तो दोस्तों यहाँ पर दिया गया है चित्र और यहाँ पर देखो एक और दो, तीन और चार, यहाँ पर चार यानी कि जो उत्सर्जन तंत्र में उपस्थित अंग हैं उन अंग अंगों के नाम दिए गए हैं, जैसे कि एक जोड़ा वृक्क, एक जोड़ा मूत्रवाहिनी, एक मूत्राशय, एक मूत्रमार्ग। कोशिश करना दोस्तों ये चित्र बना लेना जहाँ तक हो सके, आपकी किताब में भी मिल जाएगा। और दोस्तों आगे बढ़ने के इसमें आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं दोस्तों, इसमें कुछ खास नहीं है। और बाकी का यदि आपको समझ में नहीं आता है तो बताना, मैं आपको वाइट बोर्ड पर बता दूंगा। हो सकता है आपको, क्योंकि यहाँ पर आपको मैं दिखता नहीं हूँ तो आपको शायद ना समझ में आता हो, तो कोई बात नहीं है। इसके बाद में वृक्क में मूत्र बनने के बाद मूत्रवाहिनी से होता हुआ मूत्राशय में एकत्रित होता है। मूत्र बनने का उद्देश्य रुधिर में से वर्ज्य या हानिकारक अपशिष्ट पदार्थों को छानकर बाहर करना ही है। मूत्र बनने का मुख्य उद्देश्य यही है कि जो हमारे शरीर में बनने वाले खराब पदार्थ हैं उनको छान करके बाहर करना या निकालना ही मुख्य उद्देश्य होता है मूत्र बनने का। इसके बाद में है वृक्क में मूत्र, वृक्क में वृक्क में मूत्र निर्माण प्रक्रिया। वृक्क, अब वृक्क क्या होता है? वृक्क कहने का मतलब ये है, थोड़ा सा कंफ्यूज मत होना दोस्तों, ये प्योर हिंदी वृक्क है। वृक्क को इंग्लिश में किडनी कहते हैं, लोग किडनी से ज़्यादा परिचित होते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि वृक्क जो बार बार वर्ड आ रहा है, ये वृक्क क्या है? ये वृक्क किडनी है। तो किडनी में मूत्र निर्माण प्रक्रिया, तो वृक्क की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई वृक्काणु कहलाती है। दोस्तों अब यहाँ पर एक समझने लायक बात आती है, जैसे कि आपने यहाँ पर देखा होगा, यहाँ पर यह कहा जा रहा है, एक छोटी सी लाइन में क्या कहा जा रहा है दोस्तों, कहा जा रहा है कि वृक्क की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई वृक्काणु कहलाती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से समझना इसको थोड़ा सा। देखो क्रियात्मक व संरचनात्मक इकाई, यूनिट, इकाई को इंग्लिश में यूनिट कहते हैं, वृक्काणु को नेफ्रॉन कहते हैं। यानी कि जो वृक्क, आपका जो वृक्क है या किडनी है, उस किडनी में सबसे छोटी इकाई जिस, जिससे मिल करके बना है आपका वृक्क, वह कहलाता है नेफ्रॉन। वह क्या कहलाता है? नेफ्रॉन कहलाता है। वृक्काणु के मुख्य भाग इस प्रकार हैं, प्रकार हैं, जैसे कि पहला है कोशिका गुच्छ। यह पतली भित्ति वाला रुधिर कोशिकाओं का गुच्छा होता है। बोमन संपुट, नलिकाकार भाग, संग्राहक वाहिनी। दोस्तों, वृक्क में उत्सर्जन की क्रियाविधि किस तरीके से वृक्क में मूत्र कहाँ से कैसे कहाँ जाता है, इसके बारे में बताया गया है दोस्तों। और इसके बाद में ये आपका जो है बस थोड़ा सा ही रह गया है, पढ़ लीजिए। कोशिका गुच्छ निस्यंदन, वर्णात्मक पुनः अवशोषण नलिका स्रावण। दोस्तों, इसको आप वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर लिख सकते हैं। और दोस्तों आगे बढ़ते हैं। प्रायः ये इम्पोर्टेंट लाइन जो है वो उसको ज़रूर लिख लीजिएगा। प्रायः एक स्वस्थ वयस्क में प्रतिदिन 180 लीटर आरंभिक निस्यंदन वृक्क में होता है, जिसमें से उत्सर्जित मूत्र का आयतन 1.2 लीटर है। शेष निस्यंदन वृक्क नलिकाओं में पुनः अवशोषित हो जाता है। दोस्तों ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि इस तरीके से पूछा भी जाता है कि औसतन एक मनुष्य एक दिन में कितना मूत्र उत्सर्जित करता है। तो दोस्तों एक से डेढ़ लीटर, वैसे डेढ़ लीटर होता है सही आंसर, लेकिन एक से डेढ़ लीटर कहीं कहीं दो लीटर भी कहा जाता है। इसके बाद में पादप में उत्सर्जन, अब बात आती है पौधों की। तो पादप में पादप में उत्सर्जन जो है वो यहाँ पर चार पॉइंट्स दिए गए हैं, मैंने पहले से ही इनको लिख रखा है। पहला है वाष्पोत्सर्जन प्रक्रिया द्वारा अतिरिक्त जल से छुटकारा पाते हैं। बहुत से पादप अपशिष्ट पदार्थ कोशिकीय रिक्तिका में संचित रहते हैं। अन्य अपशिष्ट पदार्थ रेजिन तथा गोंद के रूप में पुराने जाइलम में संचित रहते हैं। पादप कुछ अपशिष्ट पदार्थों को अपने आसपास मृदा में उत्सर्जित करते हैं। दोस्तों ये जो लेसन था आपका जैव प्रक्रम, ये समाप्त होता है। हाँ दोस्तों, आपसे फिर से निवेदन करना चाहूँगा कि यदि आपको इस वीडियो में कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम आई है, कहीं पर भी कुछ समझ में नहीं आया है, तो आप कमेंट बॉक्स में या फिर मेरे WhatsApp नंबर से आप बेझिझक पूछ सकते हैं और मैं आपको बताऊंगा। मुझे अच्छा भी लगेगा कि आप पूछेंगे और मैं बताऊंगा। दोस्तों इसके बाद में यहाँ पर नीचे प्रश्न दिए गए हैं। कोशिश करना आप लोग कि इस वीडियो को देखने के बाद में, अपनी फेयर बनाने के बाद में या रफ कॉपी पर लिखने के बाद में इन प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करना। और फिर हम आपके लिए एक वीडियो बनाएंगे जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न होंगे और इसी प्रश्न से पूछे जाएंगे, सॉरी इसी वीडियो से पूछे जाएंगे, जिनमें 20 प्रश्न या अधिक प्रश्न हो सकते हैं। आपका वो टेस्ट की तरीके से वीडियो वो भी आपको अपलोड किया जाएगा। तो पहले कोशिश करना कि ये जो प्रश्न दिए गए हैं इनके उत्तर देने की, फिर आप देखना कि कितना आप कर सकते हो, इसमें से कितने प्रश्न आप हल कर सकते हो। फिर आपको पता हो जाएगा कि आप कितने गहरे पानी में खड़े हुए हैं। तो दोस्तों देख लीजिएगा, इसमें बहुत सारे प्रश्न दिए गए हैं, आप इनको एक एक करके हल करने की कोशिश करें। तो दोस्तों आपको यदि यह वीडियो पसंद आया हो, मैंने पहले ही कहा था, तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, और हाँ पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक कीजिए। दोस्तों यदि आप मेरे चैनल के सदस्य बनना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और हाँ बेल आइकन की आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हम कोशिश करेंगे सिर्फ बायोलॉजी ही नहीं, कंप्यूटर से जुड़े और मोबाइल से जुड़े यानी टेक्नोलॉजी वीडियो और आपके बायोलॉजी या कंप्यूटर से जुड़े बहुत सारे नए नए वीडियो डालने का डालने का जो है कोशिश करेंगे। और उम्मीद है कि इससे आप लोगों का थोड़ा सा फ़ायदा भी होगा। फिर भी आप लोग अगर सब्सक्राइब करेंगे तो आपके जेब से तो कुछ जाता नहीं है और ना ही मुझे <laughs> शायद कुछ मिलता है, लेकिन हाँ एक मनोबल बढ़ता है या लगता है कि हाँ यार मेरे इतने सब्सक्राइबर हो गए हैं, बस इसलिए रिक्वेस्ट करते हैं। तो दोस्तों आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।